नमस्कार मैं तरणु अरोडा और आप देख रहे हैं अलेवा ब्रेकिंग नियूज आज हम मुझूद हैं दादु पंति डेरा अलेवा में तो हमारे साथ जो बैठे हैं महाराज जी हमारे साथ बैठे हैं दादू पंथी डेरा कब बना था, कैसे बना और यहां पर कोन आया था, जिसने दादू पंथी डेरे का निर्मान करवाया, तो इसकी जानकरी हम महाराजी से लेते हैं, नमस्कार जी, परणाम गुर्देब, परणाम नमस्कार जी, तो आप हमें ये बताइए, जो हमारे इसी डादू द्याल जी महाराज, एमदाबाद, उनका कांकरिया तलाव से प्रभू के दर्सन करके संत बने, उन्होंने तपस्चाई की राइस्थान, शिरोई, करडाला धाम, बैराना, नराइना, आमेर और सांभर, और उनके 152 से बने, उनमें से रतिया, जो हर्याना में ह तो हर्याना अब बनाए, तो उससे पहले पंजाब था, उस पंजाब के रतिया, जो आजकल फत्याबाद जिले में है, वहाँ पर बाबा रिदाशी महाराज, दादू पन थी, बाबा बनवाई दाशी महाराज दादू पन थी, वे दादू महाराज के 152 सिष्यों में आते ह थे, अलेवा उसमें गावाद नहीं था, जंगल हुआ करता था, उस जंगल में आकर के यहां गुफा है, जिसमें उन्होंने बजन किया, साधना की, एक बार राया मान सिंग यहां पर आए, जो डेरे में गुफा है, जो इसी में बजन किया था, और एक बार राया मान सिंग जब यहां आए आमेर से तो उन्होंने सर्संग किया बाबाजी का महल बनाने के आग्या दे महल जो बना जो कुफा के ऊपर प्राचीन संद बताते हैं कि ये तीन मंजिल का था जंगल हुआ करता था उस समय ये बना इस्थान तब से अनबरत इस पर जो अब पंद्रे पीडी पहले महंत पंपरा चलती आई है सौलमी पीडी पर मैं बरत्मार में हूँ महंत रामदर दास बेदान से आचारे तो बाबाजी सौलमी पीडी में हूँ तो उस समय गाउँ आवाद नहीं था चौदे बर्स के बाद गाउम जो अबाद हुआ है अलेवा गाउम उनके आने के चौदा बर्स बाद जी तो उश्य में तो कुछ सन वगर आई आपको कुछ याद है कोई गरंथ में लिखा हूँ जी गरंथ हैं उनमें पीडी परिम्परा दी हुई है और हस्य के गरंथ है पराने संतों की जो उन संतों ने यानि सिक्षित थे अलेवा गाउम जो है 480 बर सो गए 480 बर सो गए तो इसमें आप देखेंगे कि नारनॊंच के गाउम जो है अलेवा आवाद हुआ है साधन पट्टी पहले आकर के जनोंने जब मुड़ी गारी है वो आवाद हुए है उसके बाद जब दूशे है जैसा कि बाबे धुने वाली वीडियो में भी बताया गया था कि सादन पट्टी पहले बसी थी तो उस समय जब जंगल हुआ गरता था तो उन महापुर्शों ने यहां पर तफस्याई की यह इस्थान अनवरत आबाद है इसकी कई ब्रांचे है वहाँ पर भी उन गाओं में भी जो उनकी लिखित है और जो हमारे यहां गदी परंपरा रही है बड़ी गदी हमारी नराना धाम डिस्टिक जिला जैपुर में है राजस्तान में वहाँ पर बीश्मी पीडी के बरतमा राच्चा रहे है सी गुपाल दाशी माराज जगद गुरू सी गुपाल दाशी माराज बरतमान में वहाँ बिद्धमान है तो हमारी जो परंपरा है देरों की उनमें जो है इस्थान पर ही लिखा परी होती है तो वो प्रमप्राई जीवित हैं मैं आपको असे गंथों के द्वारा इसको प्रमानित करके दिखाता हूँ तो ये किन जो गंथ है ये कितने साल पुराना गंथ है ये गंथ है जो मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ हमारे हमपर सारे चार सो बस प्राशिन 3 सौ बस प्राशिन, चार सो बस प्राशिन जिसकी संबत, लखने का इस्थान और लखने वाले का नام और उनके गुरूहों का नाम पीड़ी दर पीड़ी दे हुए है और हस्तकी गन्त है ये तो ये किन के द्वारा ग्रंथ लिखे गई हैं? ये कई संतों के द्वार लिखे गई हैं. अलेलर संबत, अलेलर इस्थान, कोई कानौर जो आजके जिला रोतक में है, कोई स्थान जो पेटवा, जो इसार डिस्ट्रिक में है, कोई स्थान चर्की दादरी, कोई इस्थान अलेवा में, कोई जुआ शिया में, इस तरह गंत अलगर संतों ने अलगर समय पर अलगर तिती बारों में लिखे हैं इससे ऐसा लगता है कि दादी माराई के 152 सिश्चों में से 52 सिश्चों ने इस्थान बनाई थे जो थामे कहलाते है हमारे यहां पर, उन थामों की परंपरा में अगर देखते हैं तो 43 संतों की बारी मिलती है बावन में ऐसे 43 संतों की बाणी है जैसे रजजब बाणी, सुन्दरदाशी की बाणी, सुन्दरदाशी के सभईये, पद, तथा बखनाजी की बाणी, जगजीबंजी की बाणी, ये अनेक संतों की बाणी जो है, बत्मान में, उपलब्द है, तो बाबाजी ये जो डेरा है, दादू पंथी डेरा इसका निर्मान कब किया गया था इसका निर्मान करीब पांसो बर्स हो चुके हैं जब किया गया था मतलब अलेवा बनने से अबाद होने से पहले अलेवा अबाद होने से पहले डेरा था यहां पर राजा मांशिंग आई थी तो देखिए पुराना गरंथ है बाबजी में दिखा रहा है ये कौन सी बाशा लिखे गी है ये हिंदी बाशा है तो मतलब पुरानी जो हिंदी इस तरह से हो देख सकते हैं इसमें कई विशेष्टा हैं देखो हसलिकित गरंथ हैं जो आज के समय बड़ी दुल्लव हैं क्यों इन में कई चाहिक से लिखे जाते थे हैं वह स्वाने में जो है यह वाफिए नहीं नहीं थे मौर्टंप हुआ करते थे इन्हें कागच वी जैसे बनते थे अज्ञाम आज तो आज कल पयान से मिरिखते हैं तो शाहिज फैल जाती है या कुछ भी रहता है बाज इतनी पुर संबत 1833 मिंग सर्वधिती ताद निपोती लेखे लिखने बाबा मयराम जी मयराम जी हमारे दादु पंत के अलेवा के डेरे में एक महन जी हुए जिनके सही पूरा उबता संबत 1838 जिनके चरन आपने गुफा के पास देखें दरसन के उनके चरन आप पह स्नापिस है उन्हों वहां पर भी इनोंने डेरे की इस्तापना की थी बाब मायराम जी ने जो वहां के शिला लेखों पर गाउं के जो है गौरबपट पर अंके थे तो इनके जो है यह संबत थार्षो टेटीश निंग शरी मूं शरीपॉ ज beetle की जे शंफीं हुयां हे शो शृस्तान अलेवा हैार मियरान मिंक शरी ऐंडिकी ती ताइन पॉती लिkkी जी संपॉन वही शूस्तान अलेवा having God और निया लिक्ताम, बाबा मया राम जी एकाशिस नुष्छ नुष्ण काम सौनारी कुछ भी है। तो देखे चार सो साल बी बाद भी इस गरंट को देखे कितने ही असानी से पढ़ा जा सकता है आप भी से पढ़ सकते हैं शुद इंदी में लिखा हूँ है जो बाचे पढ़े ताही प्रणाम सत्रेवा ये उन्होंने पहले से पीडिया का उल्ले किया इसमें जिन से इनका दूसा उल्लेक प्रमान बताएं कि जैसे जो हमारे गद्धी है उस पर जो जब मोकान होती है आचार जुट के द्वारा पंथ के बीच में सद्धर उडाई आती है गद्धी निसिंग की आती है वहाँ पर भी लिखा पढ़ी होती है बापजी जैसे दादू पंत है दादू पंती पंत का मतलब क्या है इसमें पंत का मतलब रास्ता रास्ता दादू इमाराज निराकार के उपासकते और जिसमें दादुरी महाराज के अफ्तार हुआ है उसमें कट्टर जो है आकरमक मुस्लमान बाहरी बर गाई हुए थे तो आपस में लोग बैमिनस्ता रखते थे संत दादुरी महाराज ने ऐसे सब्दों के दौरा अफ्देश किया है कि देखो आपा मेटे हर बजय तन्मन तजय विकार निर बहरी सब जीवसन दादु यह मुस्ता उनने पूरे मत का सार दे दिया अपने जो उपनिसद हैं बेद हैं गीता है उनका भी लक्षे है उसका जब सामान जब से देखते हैं तो यह पता लगता है कि उस समय के कितने पहुंचे हुए संत थे जिनों ने ऐसे उपदेश किये जिनकी बाहनी आज भी जो है मनस्तों को ऐसे बीवस समय में भी और एक उपदे तो आपा मेटे हर बजे जानी एहिंकार को समाप्त करें परमात्मा का भजन करें तन्मन तये विकार तन के और मन के विकार कौन से हैं इस्या द्वेश राल एहिंकार इनको जो है इनको जो है समाप्त करें तब जो परमात्मा की प्राप्ती होगी तो ऐसा जो लेक किया गया आपरसुना और उदर गीता में भी बात आती है बागवान कर्ष्ण बाबा अफदेश देते हैं और गीता जैसे बेदों का पहला मंत्र पहले मंत्र में इसा वास मिदम सर्वम यत किंचिज जगत्याम जगत्या तेन त्यक्तेन भुंजी था मागर्दे किसी के दन की इच्छा मत्र वह भी त्याग सिकाते हैं इस डेरे में काफी प्राचिन चीजे हैं जैसा कि मैं देखा है इससे भी प्राचिन जो आई ग्रंत मैं आपको और दिखाता हूं कि इसमें पेज काफी प्राचिन हो चुके हैं यह गंत्र के जो यह खकी करने प्राचिन सांडी 400 बर्स प्राचिन है साढ़ी 400 बर्स सारे ग्राचिन य nessasin यह ने अनि देखे hier भी Hindi में लिखा ए और इस तरह इन्होंने भी जो आपना पर्चे दिया रिखने वालों है जी यह देखिए पेज जो है शत्रस्त होने लगे हैं समय के अंशार जी यह देखो लेकिन लिखा हुआ अभी तक साफ का साफ है जो कहता हूं जी अब यह गंत देखते हैं तो इनकी कई विशेष्टा हैं भी है क्योंकर हमारे संस्क्रसाइट में मापुस्टों की इन पुस को कुछ समय में ऐसे आकांत आई जिन्होंने इनको नश्ट ब्रश्ट किया तो यह सुक्षित किस तरह रहे तो बाबाजी जैसे ही आपने दिखाया था यह ताला जी आप देखते हैं लगबग असी बर्स पुराना यह ताला है तो इसका जो टेक्निक है देखिए खोलने की टेक्निक जो बाबा जी दिखाएंगे हमें यह हमारे गाउं अलेवा में एक लेरी जांगडा हुआ करते से जी उनने जो बनागे दिया सा मुझको तो लेरी जांगडा अपने गाउं अलेवा का बनाया हुआ यह ताला है उनके द्वारा बनाया गया ताला और इसकी चावी भी special है ताला भी special है देखिए इस तरह की चाबी आप देख सकते हैं क्या टेक्निक है ये तो बाबा जी इसके यूज करके दिखाईए ये ये बंद हो गया जी लोक हो गया ताला और ये इसका जो है जमा करके इसको इस प्रकार से खुला जाता है इसको अगर दबाव देंगे पिछे से दबाव देंगे तो अखुलेगा जी न तो इसके चाई बनते और जल्दी तूटने में आता जी काफी मजबूत ताला है तो लेरी जो जांगला हुआ करते थे तो देखिए इसको अपने पास मौजूद है जी ने एक बेंत बना के दिया था ये के ताला उनकी एक कजिए प्रशीन दरोबर इसको अपने पास मौजूद है जी एसा जो अमारे गाओ में कलाकार भी हुए ऑ गाह में गायक लोग भी हुए हैं पंडित ज्यानि राम जी है जिनोंने अनेक जो है हर्याना बासथा में करप्ते लिए पंडित माही राम जी उह और थे पंडित ल अपनी अलेवा की जो भूमी है ये कुर्षित्र के एरिया में आती है अक्ताइस कोस के एरिया में जो कि धार्मिक भी है सद्दावान भी है और इतना बड़ा गां होने के बाद भी लोगों में जो है किसी प्रकार का द्वेस भाव नहीं है ये उन मापरसों की बड़ी करपा ह जिससे ऐसा कार इंबर चला है तो बाबा जी जो पुराने गरंथ है वो भी दिखाईए दर्शकों को तो देखिए दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें जो पुराने गरंथ है हम आपको दिखाते हैं वो गूफ पीडी के जो नाम लिखे हुए है जहां पर नाम लिखे हुए है गूफा के बाहर लिखे हुए यह देख सकते हैं पुरानी तस्वीर यहां पर देख सकते हैं शुरीदादू द्याल जी महराजगी इस पीडियो को जादा से जादा शेर करें जादा से जादा लाइक करें तो बाबाजी हमें दिखा रहे हैं जो पहले हम गूफा के दर्शन करेंगे जहां पर बजन के आ गया था यह देखर यहां पर शिवलिंग भी है डेरे के अंदर शीलिंग भी मजूद है और हम आपको गूफा दिखाते हैं जो गूफा है यह गूफा में जाने का जो रास्ता है यहां पर है अब डेरे के अषगा है ये कम से कम 300 साल पुरानी ये गुफा है जहां मारत जियाने यहां पर बजन करते थे ये गाउं अलेवा के अंदर है बातु पट्टी, सातन पट्टी गाउं अलेवा कहीं से भी पता कर सकते दातु वप डेरे से गाउं अलेवा के अंदर दातु डेरा अलेवा ये गुफा है 300 साल पुरानी कम सेखम 500 साल 500 साल पुरानी गुफा है चाम जो संतो होते थे वहां बजन बैटके करते थे कि देखो भाई 500 साल पुरानी गुफा अधारा सो अर्थी संबत अथारा सो अर्थी के चरण पादु का पादु का ही बोलते ना बाबा माया राम जी देख सकते आप इस पर लिखा भी हुआ है पत्थर बर यह देख सकते आप वीडियो जदस ज़्यादा शेयर करें जदस ज़्यादा लाइक करें और देखिए यहां पर जो है जो नाम लिखे हुए कितने गद्धी चलिया रही है तो यह जो पराचिन गरंथ थें तीन सो चार्षो साड़ चार्षो साल पुराने और भी गरंथ हैं बाबाजी के बास यह देखिए तो यह लंगर हाल है यह पूरा दिखा देखिए प्राचिन गरंथ आप देख सकते हैं यहां पर देखिए सपस्ट हिंदी बाशा में लिखे हुए है यह रामचित्र मानस यह कितने साल पुरानी यह बाबाजी यह कई सतर साल पुरानी जी तो और भी गरंथ है देखिए हम आपको दिखाएंगे यह देखिए लगबग चारसो सड़ चारसो साल पुराने गरंथ है यहां पर शीमा पुरान भी है जिसमें रतना कर भी है दादू वानी भी है जिसमें देखिए जिसमें भी लिखे हुए ने पर अब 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 जैसे ठारा सो तालिस लिखा ओए तो ठारा सो तालिस का यह जी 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 इनमें बैसर जट्न वली आदभी है जी तो देखिए हम आपको दिखाते हैं कि डेरे के अंदर बाबाजी ने जो है बड़ा अच्छा हम भी कह वह एक बगीचा भी बनाया हुआ है कि हम आपको बगीचा भी दिखाते हैं कि के लिकाव रिक्ष भी है जहां पर पूजा की जाती है बगीचा हम आपको दिखाते हैं तो देख सकते हैं आप सुंदर साइक बाग की तरह है जो खाली जगा है उस पर पेर पोदे लगा कर यहां पर बगीचा सा बनाया गया है तो देरे के अंदर बाबाजी ने खरगोश भी रखे हुए है वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ज्यादा से ज्यादा लाइक करें आप देख सकते है कि खरगोश भी यहाँ पर रखे हुए है बच्चों के मरुझन के लिए वैसे भी रखे हुए है और तोते भी यहाँ पर देख लेए विदेशी तोते जो हैं यहाँ पर आपको देखने को मिल सकते है यह देखिए विदेशित होते हैं तो हम आपको एक प्राचिन स्थान भी दिखाते हैं राजा मान सिंग ने आगया दिथी यह बनाने के लिए हम आपको डेरे में एक प्राचिन स्थान दिखाने जा रहे हैं कि अब कौन से सन का बना हुए बाबाजी इसको विए 465 वर्ष पुराना जो आप देख सकते हैं कमरा गड़ी का बना हुए आज भी और बाबाजी इस सुनने में आता है कि जो पुराने जो कमरे होते थे वो कर्मियों में ठंडे और सर्द्यों में गर्म तो कुछ आसा है मैसूस हो रहाकि सर्दियों में गर्म ही आज भी देखिए नीट पह सार है दीवारे एक एक गजद की छोड़ी है एक एक गजजद चोड़े साहर जो आंज देखने को भी मिलते आज कल गी नजङनरेशन में तो बिलकुल भी देखने कोarta मिलते हैं से चोड़े सार वीडियो को जादा सी ज्यादा शेयर करें ज्यादा सी ज्यादा लाइक करें हमारे गाउं में भी देख सकते हैं आप एक ऐसा डेरा है अलेवा गाउं में प्राचीन डेरा जिसमें प्राचीन ग्रंथ भी है प्राचीन सब्विता का परतीक है तो बाबा जी और क्या खास बात हैं आपर मापुर्शों की तपोस्तली है उस तपोस्तली में यहां के परमानु देखते हैं तो बाबा जी गाउं का कोई व्यक्ति आकर ग्रंत पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं बलकि आपके कुर्शित इनिवर्स्टी से पंडित राम बिलाजी सर्मा जो प्राचीन ग्रंतों का अन्वेशन कर रहे थे क्योंकि इन सकार में अलग से एक डिजिटल बन गया है उसके लिए यहां पर पंड़े दिन रहे थे उन्होंने जो मेरे पार ग्रंत मौजूद हैं उनका उन्होंने अध्यन किया था और उन पर नंबर सीरिल नंबर भी डाला था जिसका चार गंतों मैंने कुर्शेत्र प्राचीन संग्राहले में दिये थे चाह ग्रंत जो है जीन्द जैन्ती देवी मंदर के साथ में संग्राहले है जिला संग्राहले उसमें दिये हुए है उस समय के ग्रंत जो हस्तिके संतों के वगागरते हैं वीडियो ज्यादस ज्यादा शेयर करें, ज्यादस ज्यादा लाइक करें, डेरे की मुरमत जो समय पर की जाती है, जिस विसे डेरा आज भी मुझूद है, और अच्छी कंडिशन में मुझूद है, तो बाबा जी के पास आकर आप गरंत पड़ सकते हैं, कोई पुरानी चीज देख सकते हैं, और ये कमरा देखना चाहें, आप देख सकते हैं, इस चीज की किसी चीज की कोई मनाई ही नहीं होगी, वीडियो ज्यादा ज्यादा शेयर करें, ज्यादा से लाइक करें,